बिसमिल्ला रख्मान ररहीम असलाम लेकुम आज हम चैप्टर नंबर 16 सेकेंड डियर बायो का टॉपिक जो पढ़ेंगे इस जॉइंट्स वेरी इंपोर्टन लॉंग क्वेस्टन जॉइंट्स का सेकेंड नेम होता है आर्टिकुलेशन आर्टिकुलेशन भी कहते हैं जॉइ लॉइन्स इस जगह पे होते हैं जहां फर बॉन्स मिलती हैं जैसे यह पर डियरग्रम में देख सकते हों द्यरखर Shane Grandpa ऑर यह इस जगह पे यह अपस में मिल रही है स्ब्सक्राइबस स्ब्सक्राइब्सॉन ब에कुलेशन तो जॉइंट्ट्स का रोल ही होता है की एक-दो इस skeleton together और दूसरा वो mobility देता है यानि के movement में joint जोहना वो involved होता है तो joint को हम classify करते हैं on the basis of the movement तो three types होती है on the basis of movement joints की एक होती है immovable joint ये ऐसे joint होते हैं जिन से bone जहां पर ये joint होंगे वहां पर bone बिल्कुल भी move नहीं करेंगी immovable joint हैं जैसे के skull joint slightly movable joint तो ये joint ऐसे हैं कि जिस जगह पर ये होंगे वहां पर जो bones होंगी वो in joint की वज़े से slightly move कर पाएंगी जादा move नहीं कर पाएंगी जैसे के joint between vertebras and freely movable joint तो जिस जगह ये joint होंगे वहां पर bones जो हैं वह freely move कर सकती हैं और ये फर्दर आगे फिर two types के हैं एक hinge joints और एक ball and socket joint और भी types होती हैं इनकी रेकर mainly हम जो पढ़ेंगे इस topic में वह hinge joints और ball and socket joint पढ़ेंगे तो movement की base पे three types के joints हैं एक immoveable joint जो के skull में मजूद होते हैं slightly movable joint जो के vertebras के दर्म्यान में और freely movable joint जो के further फिर hinge joint होते हैं और ball and socket joint होते हैं classification on the basis of structure तो structure की base पे भी joints three types के हैं एक fibrous joint हैं cartilogenous joint हैं और synovial joint तो बारी बारी हम इन तिनो joints को देखेंगे कि ये कैसे होते हैं तो एक साथ हम इनको देख रहे हैं सबसे पहले हम देखेंगे fibrous joint तो इसका structure कैसा होता है ये कैसा joint होता है जिसमें जो bones होती हैं वो कैसे herald होती हैं कैसे मुझूद कैसे जगा पे रहती हैं by short fibers और वो जो short fiber है protein के बने हुए हैं ये किस के साथ attach होते हैं या embedded होते हैं connective tissue में connective tissue यहां पे bones को का जा रहा है तो इस ये ऐसा joint है जिसमें जो bones होती हैं उनको एक साथ कौन रखते हैं held together कौन करते हैं short fibers यह जो fibrous joint हैं इनकी वज़े से कोई movement नहीं होती यह fix कर देते हैं bones को तो movement के है fixed and no movement और यह joints कहां होते हैं यह skull में होते हैं joint जो हैं वो fibrous joint हैं उसके लावा इनी joint के जरीए और यह joint का मजूद हैं teeth और jaws के दर्मयान और इनी joints के जरीए teeth fix होते हैं into jaws तो यह fibrous joint है एक skull में मजूद है तो यह देखें यह हमारी skull है कि यह bones है यह occipital bone है o for occipital यह side वाली bone है prital bones और यह सामने वाली bone है frontal bone और आप देख सकते हो कि इनके दर्मयान में इन bones यह bones एक दूसरे के साथ कैसे connected हैं या कैसे एक जगा पर यह मजूद हैं by mean of these short fibers और यह short fibers in bone में embedded हैं इधर एक इधर और एक इधर bone में तो यह बीच में in bones के दर्मयान में यह short fibers हैं जो in bones को held together किया हुआ है एक ही जगा पर रखा हुआ है अगर हम थोड़ा और इसको देखें इस डायग्राम में तो यह इसी इस part को अगर हम थोड़ा और इन लास्ट करके देखें तो यह skull की bones हैं और यह इनके दर्मयान में यह joint बने हुए हैं सुचर कहते हैं skull के जो joint होते हैं सुचर उनको कहा जाता है और इन यह bones जो हैं वो एक जगा पर कैसे मुझूद हैं यह बीच में आपको short fibers नजर आ रहे हैं तो इस तरह जो joint होते हैं वो fibrous joint जो नहों वो गहलाते हैं यह देखें यह teeth है यह jaw है jaw का socket है और इस में teeth ब्लकु जान में यह एक joint बना हो है this joint is fibrous joint जो कि short fibers पे मुझ्तमिल है और teeth को fix करता है into the jaw socket तो यह पहले पहला joint है fibrous joint जिसमें इस joint में bones जो हैं वो एक साथ कैसे रहती हैं या कैसे होती है एक साथ short fibers के जरी है इस joint की बज़ए से कोई movement नहीं होती और यह joint skull में होते हैं skull joint होते हैं और इन ही joints की वज़ए से teeth जो है वो jaws में fix आते हैं दूसरी जो टाइप है वो cartilaginous joint है इन joints में क्या होता है कि bones जो हैं वो कैसे एक साथ held होती है by cartilage तो cartilage के जरीए bones एक जगा पे मजूद रहती हैं इस joint पर वो cartilage कों से होते हैं जो joints को बनाने में use होते हैं या involved होते हैं heline cartilage और fibro cartilage तो इन joints के विज़ए से little या no movement होती है little और no movement इसमें heline cartilage जैसे कौन सा joint बना रहा है किस के दर्म्यान में joint बना रहा है between growing bones जो bones अभी grow कर रही हैं उनके दर्म्यान में जो joint बनाता है heline cartilage इसी तरह fibro cartilage वर्टी ब्राज के दर्म्यान में जो joint होता है वो fibro cartilage होता है और वह point वह जगा जहां पे coxal bones जो के hip bones के लाती है मिलती हैं मिल रही होती है in front of pelvis तो वहां पे यह joint होता है जहां दो coxal bones मिलती हैं वह joint पी किसका बना होता है fibro cartilage का उस joint को pubis symphysis कहते हैं तो वह joint पी किस पे मुश्तमिल होता है cartilage पे जिसका नाम है fibro cartilage तो अगर हम इनकी देखें डाइग्राम के थुरू देखें तो यह cartilage joint है यह एक growing bone है इस growing bone में यह आपको red color की जो line नजर आ रही है इस joint है जिसने growing bone के इस part को इस part के साथ attach किये हुआ है अभी यह bone grow कर रही है अभी यह fully mature नहीं हुई है यह bone तो इस bone का यह जो end है यह दूसरे end के साथ attach है by mean of a cartilaginous bond इस bond को कहते है एपी-फाइसियल प्लेट और यह जो प्लेट है यह कौन से cartilage की बनी हुई है हेलाइन cartilage तो growing bones के अंदर यह growing bones में जो एक end और दूसरा end joint के दर्म्यान में एक cartilaginous joint होता है जो कि हलाइन cartilage का बना हुई है तो जो जो यह bone grow करती जाएगी यह जो हलाइन cartilage है it is replaced with bone यह bone से replace होता जाएगा और fully mature bone में यह हेलाइन cartilage का यह जो bond है यह line है यह खत्म हो जाएगी और इसकी जगा bone जो है इसको replace कर लेगा cartilaginous joint उसके लवा किसके दर्मयान में होता है vertibras के दर्मयान में यह दो vertibras हैं और यह इनके दर्मयान में यह एक joint है यह joint fibrocartilage का बना हुआ है तो यह cartilaginous joint है और अगर हम देखें cartilaginous joint in joint में जो bone है वो एक साथ कैसे रहती है cartilage के जरीए कौन से cartilage है जो cartilaginous joint को बनाने में इन्वाग है एक hyaline cartilage है और दूसरा fibrocartilage है इस joint के जरीए movement जो हो रही होती है वो little या no movement है hyaline cartilage का joint बना रहा है between growing bones जो bone grow कर रही है उनके दर्मियान में hyaline cartilage joint बनाता है और fibrocartilage का joint कहां बना रहा है vertibras के दर्मियान में और वो जगा जहां coxal bones मिलती है in front of pelvis जिसको हम pubis symphysis कहते हैं वहां पे जो है न वो यह cartilage का joint होता है उसके बाद third जिसकी type है synovial joint यह जो joint होता है इसमें cavity होती है यानि जो bones हैं दोनों bones के दर्मियान में जो friction है वो कम से कम जो हो सके तो यह जो joint है इसको cover किया होता है connective tissue की एक layer ने उस connective tissue की layer को fibrous capsule कहते हैं इस joint में अंदर की तरफ भी एक layer होती है यह layer synovial membrane के लाती है इसी synovial membrane से synovial fluid release होता है यह जो fibrous capsule हैं इसके कुछ parts modify होके यानि change होके क्या बनाते हैं legaments बनाते हैं और यह जो legaments हैं यह फिर इस joint पे bones को अकठा रखते हैं holding the bones together मैं दोबार बहुत हैं इसके structure का structure को यह जो joints है अब भी आपने इन में देख रहा था इन में कोई cavity नहीं है बॉन्स के दर्मयान में जो friction है उसको reduce करती है यह जो synovial joint जहाँ जहाँ होगा वहाँ पे bonds freely move करेंगे तो यह bonds के during movement यह synovial fluid डोनों bonds के दर्मयान में जो friction है उसको reduce करता है इस joint को किसने cover किया होता है इस joint को cover किया हुआ है connective tissue की एक layer ने जिसका नाम है fibrous capsule इस joint के अंदर वाली sack पर भी layer होती है जो के synovial membrane के लाती है जो synovial fluid release करती है जो capsule है fibrous capsule है इसके जो कुछ parts है यह modify होके change होके क्या बनाते है ligaments बनाते है यह जो ligaments है फिर आगे bonds को एक साथ कठा रखती है तो fibrous joint में जो bonds होते है joint fibers joint जो है वो bones को एक साथ held together by short fibers cartilaginus joint जो है वो cartilage के जरीए bonds को एक जगा रखती है joint पर और synovial joint में ligaments जो हैं वो bones को hold करते हैं तो synovial joint जहां जहां होगा वहां freely movable joint होता है वहां पर bones freely move करेंगी इसमें shoulder joint आ जाता है knee joint है elbow joint है hip joint है तो we can move over shoulder we can move over knee we can move over elbow as well as hip तो यह इन जगों इन जगों को जो हम move कर सकते हैं वो synovial joint की वज़ा से यह move होते हैं तो यह structure की base पे यह तीन joints की जो है न वो types हैं अगर किसकोई भी difference आता है तो आप यह लिख सकते हो short question में यह synovial joint की diagram है जैसे के मैंने आपको पहले बताया कि इस joint के में जो तो bones होगी उनके दर्मयान में space होगी आप देख सकते हो कि दोनों bones के दर्मयान में यह cavity है and this cavity is filled with synovial fluid अगर अगर हम इसको थोड़ा और close करें तो हमें इसमें जो है ना वो नदर आ रहा होगा कि यह जो joint है इसको बाहर किसने cover किया हुआ है एक लेयर में connective tissue की लेयर में जिसको fibrous capsule जाते है जिस green लेयर और इसके अंदर एक और लेयर होती है यह आपको एक और लेयर नजर आ रही होगी blue color में इधर भी और इस side पे भी इस लेयर is known as synovial membrane और यही synovial membrane है जो किसको release कर रही है जो के synovial fluid को release करती है उसके लावा आप देख सकते हो यहाँ पर के fibrous capsule के जो कुछ parts हैं वो modify होखे उन्होंने क्या बनाया है वो यहाँ पर ligament बना रहा है और ligament वो connective tissue है जो के bones को synovial joint पर जो bones हैं उनको एक साथ रखता है यह cartilage है articular cartilage यह bones के end को इसने cover किया हुआ है articular cartilage और articular cartilage हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि यह कौन से cartilage है hyaline cartilage I repeat synovial joint में जो bones है उनके दर्म्यान में यह cavity and this cavity is filled with synovial fluid this joint is surrounded by a layer of connective tissue known as fibrous capsule और एक an inner layer है एक outer layer ने cover किया हुआ है इस joint को और एक inner layer ने cover किया हुआ है तो outer layer जो है इसकी वो fibrous capsule है और inner layer जो है वो इसकी synovial membrane है जो के synovial fluid release करती है उसके लावा fibrous capsule के कुछ parts modify होके change होके वो क्या बना रहे हैं ligaments बना रहे हैं लेकर ना main इसकी जो main दो types है उसको हम यहां पर देखेंगे एक hinge joint है और एक ball and socket joint है तो इन दोनों के दर्म्यान में difference वेना वो हम देखेंगे movement hinge joint जो है यह जहां पर भी होगा joint यह allow करता है movement in two directions up and down up and down movement allow करेगा तो दो movement only only two direction में यह movement allow करता है लेकर जो ball and socket joint जहां होगा वहाँ पर जो movements होंगी वो several direction में होगी right भी left भी up भी down भी तो यह joint allow करता है movement in two direction और यह joint है ही allow करता है movement in several direction muscle arrangement तो hinge joint पे pair of muscles होते हैं यानि two muscles होते हैं और वो वैसे ही एक ही plane पे उसी plane पे arrange होते हैं जिस plane पर joint होता है यानि उसी line पे plane मतलब एक imaginary line तो उसी line पे arrange होते हैं जिस line पे जिस plane पे joint मजूद है जैसे यह आप देख सकते हो कि यह एक muscle यह है एक muscle नीचे है यह pair of muscle है और यह bones हैं यह joint कौन सा है यह hinge joint और hinge joint पे two muscles होते हैं यानि pair of muscles होते हैं और जिस line पे जिस plane पे जैसे यह arrow shift कर रहा है कि इस plane पे straight line पे joint मजूद है इसी straight line पे कौन arrange होते हैं muscle भी arrange होते हैं अब muscle जो है ना उसके इस ना इस origin तो muscle का यह joint है जिसको हम origin कहते हैं यह किसके साथ attach होता है इम्मूवेबल जो बॉन के साथ जो जहां पे hinge joint होगा वहां एक bone जोगी वह immoveable होगी और दूसरी जो bone होगी वह movable होगी तो muscle का वह end जो के origin कहलाता है वह immoveable bone के साथ attach होगा और muscle का जो insertion कहलाता है वह movable bone के साथ attach होगा जैसे इस case में देखें तो यह immoveable bone है यानि movement के दुरान यह बिल्कुल भी move नहीं करेगी और muscle का यह जो end जो इसके साथ attach है यह end क्या कहलाएगा उपर वाला भी और यह नीचे वाला भी origin कहलाएगा और यह इस bone ने move करना है इस bone के साथ जो muscle का end attach है वह insertion कहलाता है तो हर muscle का एक end region होता है वह fix होता है वह immoveable bone के साथ fix होता है joint की साइट पे जैसे joint की एक side है यहां पे चैसरीarta पैर यह यह origin है यह immoveable bone है और brings जो दूसरा end है muscle का फो insertion कहलता है और जो end की दूसरी side पे attach होगा यह जीन इस side पे attach होगा और इस side पे जो bone होगी यह movable bone है तो याद रिखिएगा कि origin जो कि muscle का end जो origin है वो immovable bone के साथ attach होता है at joint और insertion वो end है muscle का जो कि movable bone के साथ attach होता है at joint दूसरी तरफ दूसरी तरफ जो ball and socket joint है उसमें at least two pairs of muscle होते हैं यानि कमस कम चार muscle four muscle होते हैं in the form of two pairs और वो जो दोनों pairs हैं वो ball and socket joint पे कैसे arrange होते हैं perpendicular to each other जैसे कि आप देख सकते हो इस diagram में यह two bones हैं इनके दर्मयान में जो joint है वो ball and socket joint है एक muscle का pair इस इदर है और एक muscle का pair यह है तो यह वाला जो इसका angle दोनों pair के दर्मयान में जो बन रहा है वो 90 degree यह निए perpendicular to each other तो यह M.C.Q में यार विखिएगा कि hinge joint पे pair of the muscle होते हैं और ball and socket joint पे at least two pair of muscle होते हैं थर्ड पॉइंट है feature flexibility तो hinge joint में limited flexibility होती है इसलिए यह सिरफ two direction में move कर सकता है ball and socket joint के मकाबले में इसमें flexibility कम है जबके ball and socket joint में maximum flexibility है इसलिए जहाँ यह joint होगा वहां bones जो हैं वो किसी भी direction में several direction में move कर सकती है इसकी example है elbow joint तो आपको आप देख सकते हो कि आप अपने इस elbow joint की वज़ए से हम अपने जो arm है उसको up and down लेके जा सकते हैं lower arm को upper arm की नहीं lower arm जो है यह joint किसके दरम्यान में है upper arm और lower arm अपर arm में humerus है और lower arm में radius और अलन है तो lower arm को up and down कर सकते हैं due to this elbow joint इसी तरह जो knee joint है यह femur और टिपी और फेबूला के दरम्यान में है तो हम अपनी leg को up and down कर सकते हैं इसी तरह hip joint है तो hip joint की वज़ए से हम अपनी यह hip joint किसके दरम्यान में है leg जो हमारी leg है और जो pelvic जो girdle है उसके दरम्यान में है तो हम इस joint की बज़ए से अपनी leg को ऊपर नीचे right left जो है ना move करवा सकते हैं मतलब in several directions तो यह इसकी आगे दो further जो है ना वो types है यह diagram की through जो है ना हम देखते हैं सबसे पहले ball and socket joint है जो कि किसके दरम्यान में मजूद है that is present between scapula यह shoulder bone है scapula और यह humerus है यह humerus का head है और यह scapula का socket है इसलिए joint को ball and socket joint कहते हैं यह जो ball type जो structure बना हो है bone का यह इस socket में fit आ जाता है और इसको कैसे fit आता है by mean or joint इन दोनों के दरम्यान में जो space नदर आ रही है यह joint का का काम करेगी साइनोगियल joint है इसमें देखिए यहां पर और ख्लेयर में नदर आ रहा है यह scapula है जिसमें socket बना हो है और यह humerus है जो ball like इसका यह head है और यह socket में fit आ जाएगा और यहां पर joint होगा वो ball and socket joint कह लाएगा साइनोगियल joint है और यह arrow show कर रहे हैं कि हम humerus को पीछे भी लेके जा सकते हैं आगे भी लेके जा सकते हैं इसको हम घुमा भी सकते हैं इसको हम इस side पे भी लेके जा सकते हैं तो in several direction में यह humerus bone जो हैं वो move कर सकती है जो कि arm के अंदर होती है यह humerus दूसरी तरव यह hinge joint है hinge joint is present between humerus यह humerus और अल्ला और radius के दरम्यान में होता है इस जगह तो यह humerus की bone है humerus की bone यह वरी जो इसकी जो side है यह इसको हम ऐसे शोग कर रहे रहे हैं और नीचे से अल्ला की side ऐसे यह Allah की कर लेए यह रेडियस कर लेए उनकी वह ऐसे हूं की surface है यह bone की surface है यह asa and जो asa तो यह इस तरह बोन एक दूसरे के साथ अटाइच होती है और इसकी वज़ए से या तो हम उपर लेके जा सकते हैं या हम नीचे तो यह यह जॉइंट में यह इंमुवबल बोन होगी इस हिंज जॉइंट में यह बोन मुव नहीं करेगी और यह दोनों मूव करेंगी तो हम और रेडियस जो के लोवर आर में है उसको हिंज जॉइंट के वज़ए से उपर और नीचे लेके जा सकते हैं टू डिरेक्शन में मूव करवा सकते हैं एक और भी टाइप है जो कि इसकी डिटेल तो नहीं है हमारे बूट में सिर्फ नाम एपिवर्ट जॉइंट आई है औ यह रेडियस और अल्ना के दर्मयान में इस जॉइंट की वज़ए से होता है पिवर्ट जॉइंट की वज़ए से तो इसमें यह जो पार्ट है अल्ना का यह दिस पार्ट इसको मैं यहां पर ऐसे शो किया हुए और रेडियस का यह जो पार्ट है वह ऐसे है और इन दोनों क यह instr पिवोर्ट ज्वाइंड एक और जगा पर भी मजूद होता है हमारी नेक में जो फस्ट सर्वा Principal वर्टीबराय है जिसको एकलिस कहते हैं और जो सेकेंड सर्वाइकल वर्टीबराय है जिसको एकक्सिस कहते उनके द्रम्यान में भी यह जुएन मजूद होता है इन दोनों वर्टीब आउसके द्रम्यान में और इस इसी जुएन की वज़ए से हम अपनी नेक को अपनी हैड को राइट एन लेफ्ट जुएन अवो कर सकते हैं तो इसी तरह यह जो लोबर आर्म है इसको हम राइट और ल साइनोगे जॉइंट है तो आज जुम्हारा आज का मारा टॉपिक यही था वेरी वेरी इंपोर्टन लॉंग क्वेस्चन जॉइंट्स तो यह आपने सारा बताना है उसकी डैफिनेशन उसका रोल फिर उसकी ग्लासिफिकेशन ऑन दा बेसिज आफ मूव्मेंट फिर उसकी ग उसके बाद यह डाइग्राम जो आपने बनानी है इन मेंसे कोई भी बुक में नहीं है इसलिए इन मेंसे कोई डाइग्राम आपने बनानी है बस समझने के लिए उसके बाद आपने हिंट जॉइन के बारे में बताना है बाल एंड सौकिट जॉइन के बारे में बताना है दो So this is all about today's topic, joints. Thank you very much. Allah Hafiz.